Good morning dear students, how are you all? I hope definitely you will be good and enjoying your day at home. Dear students, इस वीडियो के थ्रू हम आपको ये बताएंगे जो आपका first unit test कंप्लीट हुआ उसके सॉल्यूशन क्या थे, उसका आंसर किस तरीके से देना था आप लोगों को। इस वीडियो में हम उसी सॉल्यूशन के बारे में बताएंगे आप लोगों को। तो डियर स्टूडेंट्स, पहला क्वेश्चन क्या था, write the definition of sentence with example. इसमें आपको सेंटेंस की डिफिनीशन लिखनी थी, तो किस तरीके से आपको लिखना चाहिए था ये आप इधर देख सकते हैं। इधर देखो क्या लिखा गया है, what is sentence definition, a group of word which makes complete sense is called sentence. Definition तो आपको कुछ ऐसे ही लिखना था। एग्जाम्पल में आप कुछ भी लिख सकते थे, Rohit is a good boy, Sita sings a song. तो यहाँ पे रोहित के प्लेस पे आप मोहन लिख सकते थे, सीता के प्लेस पे किसी और गर्ल्स का नाम लिख सकते थे। तो एग्जाम्पल में कुछ भी, बट डिफिनीशन तो इस तरीके से कुछ आपको लिखना चाहिए था। ओके, तो इस तरीके से लिखने से आपको इसके फुल मार्क्स दिए जाते हैं। ओके, दूसरा क्वेश्चन क्या था डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप देखिए, दूसरा क्वेश्चन था write the definition of pronoun with example. तो इसमें आपको प्रोनाउन की डिफिनीशन लिखनी थी। प्रोनाउन की डिफिनीशन किस तरीके से होनी चाहिए थी आप इधर देख सकते हो। A pronoun is a word that is used at the place of noun. Example में आप लिख सकते थे ही सी इट, या कुछ, जिससे इसमें मैंने दूसरे तरीके से बताया था Mohan is a good boy, यहाँ पे नाउन है तो इसके प्लेस में हमने ही यूज किया तो ये प्रोनाउन हो गया। ओके, तो डिफिनीशन इस तरीके से होनी चाहिए थी, तो आपको इस तरीके से लिखने पे फुल मार्क्स दिए जाते। ओके, एंड तीसरा क्वेश्चन क्या था dear students, match the column with exact kinds of noun. इधर कुछ वर्ड्स दिए दिए गए थे, ये कौन से नाउन हैं, उनके एग्जैक्ट काइंड्स ऑफ नाउन से आपको मैच करना था। जैसे सचिन, सचिन कौन सा नाउन है बेटा, सचिन है प्रॉपर नाउन। सचिन कैसा नाउन है, क्योंकि किसी व्यक्ति का नाम है, स्पेस, स्पेसिफाइड किया जा रहा है ना बेटा, तो यहाँ पे सचिन प्रॉपर नाउन हो गया। सिटी क्या है बेटा, there are many cities in the world, दुनिया में बहुत सारी सिटी हैं, यहाँ पे कोई स्पेसिफाइड नहीं किया गया, इसलिए ये कॉमन नाउन हो गया। ऑनेस्टी क्या बेटा, कि honesty we can't touch it, we can't see it, only feel it, तो ये क्या हो गया, एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया। गोल्ड क्या है बेटा, गोल्ड से बहुत सारी चीज़ें बनाई जा सकती हैं, तो ये मटेरियल नाउन हो गया। टीम, टीम एक कलेक्शन है बेटा, तो ये कलेक्टिव नाउन हो गया। इस तरीके से जिन्होंने मैच द कॉलम किया होगा उनको फुल मार्क्स दिए गए होंगे। ओके, फोर्थ क्वेश्चन था circle the helping verb of following sentences. <clears throat> Dear students, ये जो इसमें हेल्पिंग वर्ब को आपको फाइंड आउट करके उसको सर्कल कर देना था। जैसे फर्स्ट सेंटेंस था you are eating food, in this sentence are क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। आई एम सिंगिंग सॉन्ग, इस सेंटेंस में आई एम हेल्पिंग वर्ब है। दे हैव ड्रंक वाटर, इस सेंटेंस में हैव हेल्पिंग वर्ब है। We shall write a letter, in this sentence shall is a helping verb. She was blind, in this sentence was is a helping verb. Okay, fifth question था बेटा underline the adjective of following sentences. इस सेंटेंस में जो एडजेक्टिव है उनको अंडरलाइन कर देना था। He is an honest man, in this sentence honest क्या है बेटा, एडजेक्टिव है, क्योंकि वो मैन की क्वालिटी बता रहा है। She is a beautiful girl, इसमें ब्यूटीफुल क्या है, एडजेक्टिव है, क्योंकि गर्ल की क्वालिटी बता रही है। A hand has five fingers, इसमें बेटा ये क्या है, नंबर ऑफ एडजेक्टिव है, तो ये इसमें फाइव जो है वो एडजेक्टिव है। This is a black cat, ये ब्लैक जो है हेल्पिंग, ओ सॉरी एडजेक्टिव है, इसलिए अंडरलाइन यहाँ पे हुआ। London is a large city, अब लंदन कैसी सिटी है, लार्ज सिटी है, तो लार्ज क्या हो गया यहाँ पे बेटा, एडजेक्टिव हो गया, तो हमने उसको अंडरलाइन कर दिया। इस तरीके का कुछ इंग्लिश ग्रामर का कॉन्सेप्ट था। आपको अगर जो बच्चे इस तरीके से किए होंगे उनको अच्छे मार्क्स मिले होंगे, जो इसके इस तरीके से नहीं कर पाए होंगे उनके मार्क्स डेफिनेटली डिडक्ट किए गए हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में बेटा बस इतना ही। आई होप आपको ये सॉल्यूशन समझ में आया होगा। आप भी मैच कर लीजिएगा आपकी कॉपी में, अगर इस तरीके से आपने किया होगा तो आपको अच्छे मार्क्स दिए जाएंगे। Thank you, have a nice day.